जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्ते। आप देख रहे हैं samadhanstudy और आप सभी विद्यार्थियों का welcome है। तो आज अभी मैं बात करने वाला हूँ PVFT के लिए। काफ़ी बच्चे जो है परेशान हो रहे थे कट ऑफ के लेकर कि क्या आएगा कट ऑफ और किस तरीके से हम लोग काउंसलिंग कर पाएंगे। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बता दिया है कि आपकी PVFT की काउंसलिंग के प्रोसेस स्टार्ट शेड्यूल जारी हो चुका है और अभी मैं आपके लिए वीडियो लाया है जिसमें आपको बताऊंगा कि कितने मार्क्स है आपके, तो आप लोग इस काउंसलिंग का हिस्सा बन सकते हैं और इससे कम मार्क्स है तो आपको क्या करना पड़ेगा। तो वीडियो को पूरा देखना है, आपको समझ में आए तो शेयर जरूर करना है और जितना भी स्टूडेंट पहली बार samadhanstudy पर विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आपको जो है किस तरीके से प्रोसेस करना है इसके बारे में बहुत कम ही जो है आपको जानकारी प्रोवाइडेड होती है। इसलिए आप लोग जो है सभी ऑफिशियल जानकारियों के लिए samadhanstudy को फॉलो कीजिएगा। देखिए जो है PVFT वाले स्टूडेंट है 2021 के प्राप्तांक देखिए। अब यहाँ पर आपको F category दिख रही है, S category दिख रही है और दिख रहा है आपको देखिए, जिसमें बात कर लूँ F for female candidate है, EWS मतलब आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग, और आपका X है तो कोई भी इनमें से कोई भी नहीं, मतलब अर्थात बिना वर्ग के। तो इस तरीके से ये शेड्यूल जो है हमारे पास आज ही आएगा इस, तो आपको जानना जरूरी है कि कितने मार्क्स है तो हम लोग इस काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। अगर आप लोग अनारक्षित वर्ग की समस्त महिला है, अगर आप लोग फीमेल है, UR general category है, अगर आपके 33 मार्क्स है तो आप लोग काउंसलिंग कर सकते हैं। अगर 33 मार्क्स से अधिक है, फिर तक 33 मार्क्स से जितने भी अधिक हो तो आप लोग काउंसलिंग कर सकते हैं। ध्यानपूर्वक सुनना है, अगर 33 मार्क्स नहीं है तो आप लोग काउंसलिंग नहीं करवा सकते, ठीक है। उसके बाद देखिए यही UR की ओपन सीट है। ओपन भी मतलब जो आपका इस कैटेगरी से मतलब हाँ, ओपन जो है मेल भी होंगे और फीमेल भी होंगे, इसमें ओपन कैटेगरी है। जिस अगर 49 मार्क्स है तो ही आप लोग इस काउंसलिंग को करवा सकते हैं, UR वाले मेल कैंडिडेट के लिए बता रहा हूँ, ओके। तो ये तो आपकी ओपन कैटेगरी हो गई। बात कर ली फीमेल के लिए, EWS female के लिए 33 मार्क्स से अधिक होना और 33 मार्क्स चल जाएगा। उसके बाद देखिए EWS की ओपन कैटेगरी में आपका 49 ही मार्क्स होना, कितने सर जी 49, इससे कम है तो आप लोग काउंसलिंग ही नहीं करवा सकते, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। बात कर ले OBC वाली फीमेल कैंडिडेट के लिए 33 मार्क्स, कितने मार्क्स आपका 43 मार्क्स, ठीक है, 33 नहीं है 43 मार्क्स है। और अगर ओपन कैटेगरी की सीट से है, अगर मेल कैंडिडेट है कोई, तो आपको 49 मार्क्स होना ही होना चाहिए, इससे कम है तो आप लोग काउंसलिंग प्रोसेस में भाग ही नहीं ले सकते, ठीक है। देखिए सर आगे चलते हैं, बात करते हैं OB आपके SC female candidate की, तो 40 मार्क्स और मेल के लिए भी 40 मार्क्स मांगा गया है यहाँ पर अधिकतम। इसके बाद जो कट ऑफ आपका मिल जाएगा आपको, ये तो नॉर्मल मार्क्स है कि इतने मार्क्स है तो ही आप लोग काउंसलिंग करवा सकते हैं।
बात करते हैं SC, आपका ST और आपका ST female और आपका मेल दोनों के लिए आपके लिए 39 मार्क्स चाहिए। कितना सर जी? 39 मार्क्स चाहिए। तो ये ओवरऑल है, आप ऑल ओवर जो आया है हमारे पास अभी शेड्यूल आया है उसके अकॉर्डिंग मैं आप सभी को बता रहा हूँ, ठीक है गाइस। तो ये आपके मार्क्स हो चुके हैं। तो इसका PDF मैं आपको टेलीग्राम चैनल हमारा samadhanstudy में प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग वहाँ सब भी इसे देख सकते हैं, ठीक है। और आपका जो है ऑफिशियली मैं आपको बता दूं, अगर इतने मार्क्स है, अगर इससे कम मार्क्स है तो कोई भी बच्चा भाग नहीं, पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकता काउंसलिंग में। अब आपको काउंसलिंग कैसे करवाना है इसके लिए भी वीडियो आएगा। तो अभी तो आपका डेट जो है अभी आपका अगले 12 मार्च को होने वाला है, तो डेट अभी टाइम है, तो प्रॉपरली मेरा वीडियो आ जाएगा। तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन को अगर प्रेस किया है आप लोगों ने तो आपको तुरंत ही आपके मोबाइल स्क्रीन पर हमारा वीडियो आ जाएगा। चलिए, तो आपको समझ में आ चुका होगा गाइस। अगर आपको अभी भी डाउट है कुछ तो कमेंट्स बॉक्स में आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, नमस्ते।